नमस्कार, स्वागत है आपका अयोध्या में। इस वक्त हम मौजूद हैं भगवान राम की नगरी अयोध्या सरयू के किनारे पर हम इस वक्त खड़े हुए हैं। उस जगह जहां आज इस बात को लेकर सबकी नजर लगी हुई है सुप्रीम कोर्ट पर कि सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगा क्या उसका असर राम मंदिर के मामले पर भी पड़ेगा। हम आपको बता दें कि मेरे साथ इस वक्त दो लोग यहां पर मौजूद हैं। मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी कुमार अभिषेक और हमारे साथ हैं इकबाल अंसारी, जो कि राम मंदिर मामले में पक्षकार भी हैं। सबसे बड़ी बात यह कि उन्नीस सौ चौरानवे का एक फैसला जिसने यह तय किया कि नमाज अता करना मस्जिद में इस्लाम का अभिन्न अंग है या नहीं, और 2018 में यह कहा गया राम मंदिर मामले की सुनवाई के दौरान कि इस फैसले को रिविजिट किया जाना चाहिए, यानी कि इस पर पुनर्विचार होना चाहिए। और पुनर्विचार होने का मतलब यह है कि इस मामले को एक बड़ी बेंच को सौंप दिया जाना चाहिए। हम आपको बता दें कि उन्नीस सौ चौरानवे में पांच जजों की बेंच ने यह फैसला दिया था और माना था कि भाई इस्लाम में मस्जिद में नमाज अता करना अभिन्न अंग नहीं है, लिहाजा उस समय जो सड़सठ एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया गया भारतीय संविधान के मुताबिक वो अधिग्रहण जायज है, वो किया जा सकता है। लेकिन अब राम मंदिर मामले की सुनवाई के दौरान जब दोबारा से इस विषय को उठाया गया तो आरोप हिंदू पक्ष की तरफ से यह लगाया गया कि जानबूझकर रामलला के मामले को लटकाकर रखने के लिए यह मामला उठाने की कोशिश की जा रही है, ताकि इससे राम मंदिर के मामले पर बहस जो है वो वैसे ही जैसे पिछले कई साल से लटकी रही, आगे और कई साल तक लटकी रह जाए। हम इकबाल अंसारी से बात करेंगे, कुमार अभिषेक से भी बात करेंगे, लेकिन उन दोनों से बात करने से पहले इस मामले के सारे पहलू क्या हैं वो आप एक बार जान लीजिए, इस मामले का इतिहास क्या है और भविष्य में ये कैसे असर डाल सकता है, पहले वो देख लीजिए, फिर इकबाल अंसारी से बात करते हैं।
अयोध्या में राम मंदिर बनेगा या मस्जिद की नींव फिर से भरी जाएगी या फिर आरती और अजान एक साथ सुनाई देंगी, इन सवालों पर सुप्रीम कोर्ट में अभी तक माथापच्ची जारी है। लेकिन अयोध्या से जुड़ा एक मसला आज हल होने वाला है और कई लोगों को लगता है कि ये मसला मंदिर और मस्जिद के विवाद में सबसे अहम कड़ी है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट उस सवाल का एक बार फिर जवाब देने वाला है जो 24 साल पहले ही दे दिया गया था। अयोध्या के मुख्य मामले की सुनवाई के दौरान मुस्लिम पक्ष ने आपत्ति उठाई। मुस्लिम पक्ष ने कोर्ट से उन्नीस सौ चौरानवे के इस्माइल फारूकी केस पर पुनर्विचार की मांग की। मुस्लिम पक्ष के मुताबिक फारूकी केस मुख्य मामले पर असर डाल सकता है।
मुस्लिम पक्ष की मांग है कि फारूकी केस पर सात जजों की संविधान पीठ पुनर्विचार करे। मुस्लिम पक्ष की मांग पर सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की खंडपीठ ने सुनवाई की। सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की खंडपीठ ने 20 जुलाई को फैसला सुरक्षित कर लिया। आज तय होगा कि उन्नीस सौ चौरानवे का फैसला बरकरार रहे या पुनर्विचार किया जाए।
Mosque is not an essential requirement for Islam. ये ऑब्जर्वेशन जब इस केस में बहस शुरू हुई सुप्रीम कोर्ट में पाँच दिसंबर को, तो हमारी तरफ से डॉक्टर राजीव धवन साहब ने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के जजमेंट्स के ख़िलाफ़ है, लिहाजा इसको रिकंसिडर करना चाहिए। तो इसका ताल्लुक अपील की सुनवाई से डायरेक्टली तो नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली उसी अपीलों में बहस हुई है, तो लिहाजा आप ये कह सकते हैं कि अपील का ही एक ऑर्डर होगा।
अयोध्या विवाद के मुस्लिम पक्षकारों के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का उन्नीस सौ चौरानवे का फैसला अयोध्या विवाद में उनकी दावेदारी को कमजोर करता है। सुप्रीम कोर्ट इस सवाल पर दोबारा विचार करे कि मस्जिद में नमाज पढ़ना इस्लाम का जरूरी हिस्सा है या नहीं। 24 साल पहले इस मामले को इस्माइल फारूकी ने उठाया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में यूपी सरकार ने अयोध्या में विवादित जमीन का अधिग्रहण कर लिया। डॉक्टर एम इस्माइल फारूकी ने भूमि अधिग्रहण को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। फारूकी की दलील थी कि मस्जिद की जमीन का अधिग्रहण नहीं हो सकता। फारूकी के मुताबिक मस्जिद में नमाज पढ़ना इस्लाम का अभिन्न अंग। याचिका पर सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों की संविधान पीठ ने सुनवाई की। उन्नीस सौ चौरानवे में संविधान पीठ ने तीन दो बहुमत से फारूकी की याचिका खारिज की। संविधान पीठ ने माना कि मस्जिद में नमाज पढ़ना इस्लाम का जरूरी अंग नहीं। मुस्लिम पक्षकारों से उलट हिंदू पक्षकारों की राय यह है कि फारूकी मामला बेवजह उठाया जा रहा है और ऐसे मामले अयोध्या में मालिकाना हक के फैसले को टरकाने की कोशिश है।
सवाल यहाँ है कि मस्जिद में मूर्ति रखी गई, मस्जिद तोड़ी गई, पूरी दुनिया ने देखा है। फैसला कोर्ट को सबूतों के आधार पर करना है, सबूत भी हमारे पास है। और मस्जिद हमारा एक इस्लाम का एक अंग है। मस्जिद तोड़ भी दी जाए लेकिन नमाज जो है जो है ज़मीन में भी पढ़ी जाएगी, वो मस्जिद ही रहेगी। मस्जिद की ज़मीन ना बेची जाएगी ना किसी को दी जाएगी और मस्जिद हमेशा मस्जिद ही कहलाएगी।
मस्जिद में पढ़ते हैं, मज़ार में पढ़ते हैं, सड़कों पर पढ़ते हैं, मैदान में पढ़ते हैं। ये सारी बातों को समझ करके उसको ये कहा गया था कि यह मस्जिद जो है, मस्जिद और नमाज, ये नमाज जो मस्जिद का अंग नहीं है। तो इसी के बाद में फिर उसकी क्यों सुनवाई हो रही, किस मतलब भी तो कोर्ट की बात है।
अयोध्या में राम मंदिर को लेकर लोगों के अपने अपने दावे हैं। कई साधु संतों समेत बीजेपी नेता भी कई बार ये ऐलान कर चुके हैं। मंदिर निर्माण इसी साल शुरू हो जाएगा। बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी और यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य भी इनमें शामिल हैं। लेकिन आखिरी फैसला सुप्रीम कोर्ट को ही करना है। आज का फैसला तय करेगा कि मालिकाना हक के फैसले का क्या होगा। अगर कोर्ट ने फारूकी केस को सात जजों की संविधान बेंच के पास भेजने का फैसला किया तो फिर तय है कि आधी सदी से जारी असल मामला फिर से तारीखों में उलझ जाएगा। फैजाबाद से बनवीर सिंह के साथ आज तक ब्यूरो।
जी, अगर कोर्ट ने यह फैसला दिया कि इस मामले को सात जजों की बड़ी बेंच के हवाले कर दिया जाए, तो मानिए कि जो आधी सदी से मामला चलता आ रहा है वो आने वाले कई वर्षों तक फिर चलेगा। हम आज यहाँ आ गए हैं, राम की पौड़ी इस जगह को कहा जाता है, अयोध्या में सरयू नदी के किनारे। आप देख सकते हैं काफी तोड़फोड़ आपको दिखाई दे रही होगी। ये तोड़फोड़ इसलिए है क्योंकि दीपावली के लिए खास तौर पर यहाँ तैयारियां चल रही हैं और योगी आदित्यनाथ ने मुख्यमंत्री बनने के बाद दीपावली को लेकर खासतौर पर अयोध्या में मनाने के लिए बड़े-बड़े ऐलान किए थे। अयोध्या को लेकर उनकी बड़ी तैयारी है और उस सब के केंद्र में है अयोध्या में रामलला का वो मंदिर जिसका फैसला अदालत से होना है। लेकिन सुब्रमण्यम स्वामी पहले ही ये ट्वीट कर चुके हैं कि अगर ये मामला सात जजों की बेंच के पास जाता है तो हमारे पास संसद का रास्ता खुला हुआ है। मेरे साथ यहाँ इकबाल अंसारी हैं जो कि इस मामले के पक्षकार भी हैं। हमारे साथ महंत धर्मदास अभी कुछ सेकंड में जुड़ जाएंगे, वो भी इस मामले के दूसरे पक्षकार हैं। जफर याब जिलानी साहब हमारे साथ लखनऊ स्टूडियो से इस वक्त लाइव मौजूद हैं, जो बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी जब तक रही उसके साथ जुड़े रहे और अब All India Muslim Personal Law Board से जुड़े हैं और इस मामले के वकील भी हैं। आपका भी स्वागत है जफर याब जिलानी साहब। लेकिन इकबाल अंसारी कुछ ही देर के लिए आप हमारे साथ हैं। आज जो फैसला आने वाला है उसको आप कैसे देख रहे हैं, क्या उम्मीद कर रहे हैं उसमें?
आज जो फैसला आने वाला है इसको हम अच्छी उम्मीद से देख रहे हैं। फैसला कोर्ट को करना है, चाहे वो एक जो है बेंच पे हो, चाहे तीन पे हो, चाहे पाँच पे हो, चाहे सात पे हो। कोर्ट के ऊपर किसी का दबाव नहीं है। कोर्ट जो है बिल्कुल आज़ाद है और कोर्ट जो भी फैसला करेगा सब सारे पक्षकार लोग मानने के लिए तैयार हैं। हमारे जो है जो है महान धर्मदास जी भी ये भी खड़े हुए हैं, ये भी कोर्ट का फैसला मानने के लिए तैयार हैं। सरकार फैसला, कोर्ट फैसला करे, हम उसको मानेंगे।
तो सरकार ने तो उनसे चौरानवे में कोर्ट ने तो फैसला कर दिया था। बीस साल आप लोगों को नहीं लगा कि भाई ये गलत है फैसला? बीस साल बाद आपको याद आया कि इसको रिविजिट करना चाहिए, इस पर दोबारा विचार होना चाहिए?
ये काम कोर्ट का है, ये काम जो है पब्लिक का नहीं है। नेता वो अपना काम करते हैं, कोर्ट अपना काम करते हैं। कोर्ट जो भी करेगा हम उसको मानने के लिए तैयार हैं। हम कोर्ट के ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करते कि कोर्ट फैसला गलत करती है तो हम आगे जाएंगे।
आगे कहाँ जाएंगे? ये तो सुप्रीम कोर्ट है और इसमें आप ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट एक फैसला दे चुके हैं, उसमें आप पांच जजों के फैसले से नाखुश हैं और कह रहे हैं कि सात जजों से करवा लीजिए।
दोनों पार्टियां जो है सुप्रीम कोर्ट गई हैं, निर्मोही अखाड़ा भी जो है सुप्रीम कोर्ट गया है, विश्व हिंदू परिषद भी जो है सुप्रीम कोर्ट गया है, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड भी सुप्रीम कोर्ट गई है। किसी के ऊपर दबाव तो है नहीं, कोर्ट फैसला करे जब भी करे जैसा भी करे, सारे लोग मानने के लिए तैयार हैं।
मान धर्मदास, आपको ये हिंदू पक्ष को ऐसा क्यों लगता है कि जानबूझ के मामले को लटकाने के लिए ये मस्जिद इस्लाम का अभिन्न अंग है या नहीं, इसको रिविजिट करने की मांग की गई है?
देखिए, यह तो कपिल सिब्बल के दिमाग के और धवन के दिमाग के खेल हैं कि चार महीना हम लोगों के फैसला आने वाला जो चीज़ था वो चार महीना कोर्ट के चार महीना बर्बाद कर दिए लोग। जब दो पक्ष के झगड़ा है, दो पक्ष के लड़ाई है, तो दो पक्ष के लड़ाई में जो भी जो भी और का नाम है टाइटल सूट है कि किसका ज़मीन है किसका नहीं है, तो जिसका ज़मीन होगा उसका देगा। तो ये मैं, मैं इनकर हक पहले, पहले तय कर दिया जाए, उनकर हक तय कर दिया जाए, दो, दो हज़ार उन्नीस के बाद बनाया जाए। इस प्रकार से अफवाह फैला करके और जो चाहे सुब्रमण्यम स्वामी हो चाहे कोई भी व्यक्ति आओ बाओ बोलता है तो उनको बोलने पर हम नहीं रोक लगा सकते हैं, लेकिन समाज समझता है कि ये लोग क्या हैं और क्यों इस सब अनर्गल भाषा के प्रयोग करते हैं। जब कोर्ट में केस है तो कोर्ट के सम्मान करो और कोर्ट के रहने दो। कोई कहता है कि हमारी सरकार, सरकार किसी की नहीं होती है, सरकार कानून के अंदर में रहती है और कोर्ट कानून के अंदर में है। इसे नहीं कि जेकरा मन कर यहीं पर किसी मुकदमा में, यह राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद के मुकदमा में ये, ये, ये राइट तय करने की क्या आवश्यकता था। राइट तो अलग मुकदमा करो, अलग तय कराओ कि हमारा राइट क्या है, हमारा कितना समाज देश में रहने का राइट है, समाज में राइट है, हमारा क्या अधिकार है, इस पर तो आप अलग से मुकदमा करो और कराओ।
ज़फ़र जिलानी साहब, आज का जो फैसला आना है उस फैसले के दोनों पक्ष क्या-क्या हो सकते हैं?
देखिए, आज सिर्फ इस पॉइंट पर फैसला आना है कि उन्नीस सौ चौरासी के इस्माइल फारूकी के केस में जो ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट के पैरा 78 से 82 तक हो गए थे कि mosque is not an essential requirement in Islam, वो ऑब्जर्वेशंस सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जजमेंट्स की रोशनी में करेक्ट हैं या रिक्वायर दे रिक्वायर रिकंसिडरेशन।
इस पॉइंट पर सिर्फ फैसला आना है। और जब अगर सुप्रीम कोर्ट ये फील करता है कि वो ऑब्जर्वेशंस दे रिक्वायर रिकंसिडरेशन है, उस पर दोबारा गौर होना चाहिए, तो उसे वो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को रेफ़र कर सकता है। और अगर वो फील करता है कि नहीं, वो ऑब्जर्वेशंस सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जजमेंट के ख़िलाफ़ नहीं हैं, तो वो ये कह सकता है कि नहीं, इसकी रिकंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि केस प्रोसीड करे मेरिट्स पर, यानी अपीलें जो हैं उनकी सुनवाई मेरिट पर की जाए। बस इसी बात पर आज फैसला आना है और उस फैसले के बाद फिर कोर्ट का डायरेक्शन होगा इस बारे में अपीलों की सुनवाई कब और कैसे शुरू हो।
इस फैसले की आफ्टरमैथ क्या हो सकती है सर?
मैंने आपको बताया ना कि इसकी आफ्टरमैथ यही होगी कि वो ऑब्जर्वेशंस जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने 1994 में किए थे, वो सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जजमेंट्स में किए हुए ऑब्जर्वेशंस की रोशनी में whether they require reconsideration और नॉट, अगर रिकंसिडरेशन करने की ज़रूरत है तो सुप्रीम कोर्ट इसको लार्जर बेंच को रेफ़र कर देगा और लार्जर बेंच इसको तीन चार महीने में, दो तीन महीने में जितनी जल्दी चाहेगी डिसाइड कर सकती है, क्योंकि वो क्वेश्चन प्योरली कॉन्स्टिट्यूशनल है, इसमें कोई फैक्चुअल कोई डिस्प्यूट नहीं इन्वॉल्व होगा उसके डिसाइड करने में। और अगर वो कोर्ट समझती है कि नहीं उसको कंसिस्टेंट है दूसरे जजमेंट से, तो कोर्ट इस पर आप डायरेक्ट कर देगी कि अपीलों की सुनवाई वो शुरू हो।
टाइटल सूट पर इसका असर पड़ेगा?
अब अपीलों की सुनवाई नहीं, एक्चुअल सूट पर इसका कोई असर ख़ास नहीं पड़ सकता है, इसलिए कि मेन सूट्स में ये इशू नहीं था, किसी पार्टी की तरफ से ये नहीं कहा गया था कि मॉस्क एसेंशियल है मस्जिद इस्लाम में रिलीजियस प्रैक्टिस के लिए या नहीं, इसलिए कोई इशू सूट में नहीं है।
हम्म
तो मेन सूट्स पर इसका कोई ख़ास असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि जजेस ने कहीं कहीं इसमें ऑब्जर्वेशन किए हैं, वो ऑब्जर्वेशन जो है वो इरेलीवेंट हो जाएंगे बस, मगर टाइटल सूट पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा
हम्म हम्म ठीक है। देश भर की मस्जिदों पर इस फैसले का असर पड़ेगा?
बस।
देश भर की मस्जिदों पर फैसले का असर पड़ेगा?
ठीक है, थैंक यू जी। नहीं नहीं, देश भर की मस्जिदों, देखिए सिर्फ इस पर ये ऑब्जर्वेशन लैंड एक्विजिशन के कंटेक्स्ट में थे कि आर्टिकल 25 पर, आर्टिकल 25 में मॉस्क में प्रेयर करना एसेंशियल प्रैक्टिस है कि नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन का एक स्पेशल लैंग्वेज आर्टिकल 25 कंटेक्स्ट में है।
हम्म
सुप्रीम कोर्ट ने तय कर रखा है कि जो चीज़ एसेंशियल प्रैक्टिस होगी रिलीजन की, उसी को आर्टिकल 25 में प्रोटेक्टेड माना जाएगा।
हम्म ठीक,
तो सिर्फ इसी हद तक मॉस्क के एग्जिस्टेंस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कहीं पर।
ठीक है, बस बात हो गई।
हम्म हम्म ठीक, मैं वापस आता हूँ जफर जिलानी साहब आपके पास। जफर जिलानी दो तीन बड़ी बातें कह रहे हैं। कुमार अभिषेक, मैं आपको भी चर्चा में लाना चाहता हूँ। इससे पहले मैं महंत जी से या इकबाल साहब से दोबारा कमेंट लूँ। मेरा सवाल यह है कि वो ये कह रहे हैं ये केवल लार्जर बेंच के पास जाने का मामला है। हिंदू पक्ष को ऐसा क्यों लगता है कि ये लटकाने की रणनीति है?
देखिए रोहित, एक पॉपुलर परसेप्शन ये था कि अगर ये फैसला आ, होना है तो ये फैसला कुछ महीनों में आ, कह सकते हैं कि डे टू डे सुनवाई से हो जाएगा। लेकिन जिस तरीके से ये मामला बीच में आया और कई लोगों ने आरोप लगाया कि इसे लटकाने की कोशिश की गई, निश्चित रूप से एक बात साफ हो रही है कि अगर आज के फैसले में ये बात निकल कर के सामने आती है कि नहीं अगले लार्जर बेंच को सौंपा जाएगा, तो निश्चित रूप से इस साल या कह सकते हैं 2019 के पहले आखिरी फैसला आना लगभग असंभव हो जाएगा। और यही सबसे बड़ी कह सकते हैं चर्चा की बात है जो इस वक्त पूरे राजनीतिक रूप से या सामाजिक रूप से इस प्रदेश में और खासकर देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। मुस्लिम पक्ष ये मान के चलता है कि किसी भी तरीके से इस फैसले का असर आज अगर सौंपते हैं तो किसी तरह का असर मूल जो उसके फैसला होना है उस पर नहीं होना है, लेकिन जो डिले है, जो मान के चला जा रहा था कि डे टू डे सुनवाई होगी और उस पर कोई ना कोई फैसला जरूर आएगा और जल्द आएगा, इस पर बहुत बड़ा असर पड़ने जा रहा है आज के आज के फैसले पे। अगर उसको बहाल रखती है कोर्ट जो उन्नीस सौ चौरानवे में फैसला हुआ था, तो निश्चित रूप से एक उम्मीद एक पक्ष को, खासकर हिंदू पक्ष को ये हो सकती है कि अभी भी कुछ महीने बचे हैं और उसमें कुछ फैसला आएगा और ये, ये तब राजनीतिक रूप से भी बीजेपी जैसी पार्टियों को जरूर सूट करेगा। लेकिन जो मुस्लिम पक्ष है या जो दूसरा पक्ष है उसका मानना इतना ज़रूर है कि वो, वो ये भले ही मामला टल जाए लेकिन उसके मूल उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, इसमें लेट हो सकता है।
एक इकबाल अंसारी, जल्दी से मैं एक चीज पूछना चाहता हूं कि ब्रेक पर जाऊं उससे पहले, इस्लाम में मस्जिद में नमाज अता करना इस्लाम का अभिन्न अंग है या नहीं, ये अदालत से तय होगा या आप लोग खुद तय करेंगे?
ये हमारा मजहबी मामला है, इस पर अदालत कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि मुसलमान मुसलमान मस्जिद ये सब एक ज्वाइंट है, ये सब हम लोग नहीं उठाते, ये सब राजनेता उठाते हैं, इसका कोई मतलब ही नहीं था कोर्ट में।
तो आप लोगों ने अदालत में उठाया क्यों फिर ये मामला दोबारा? 20 साल बाद आपने ये मामला दोबारा उठाया क्यों फिर? आपके वकील आपसे बिना पूछे तो पक्ष नहीं रखते होंगे।
वकील का काम अपना है, कोर्ट का काम अपना है। ये हमारा मजहब है, आज तक ये बात तो नहीं आई कि मुसलमान और मस्जिद, ये तो जो है <clears throat> राजनीति में है, इससे कोई मतलब नहीं है। ये दोनों मसला केवल राजनीति में है, या मस्जिद या मुसलमान, एक ज्वाइंट है दोनों।
जफर जिलानी जाने वाले हैं, आपसे पहले जल्दी जल्दी जाते जाते एक सवाल पूछ लेता हूं। हिंदू पक्ष को ऐसा क्यों लगता है फिर कि लटकाने की रणनीति है ये? उन्होंने तो नाम भी ले दिया कपिल सिब्बल और धवन साहब का, जिन्होंने ये वकील ये मामला उठाया बतौर वकील।